दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग एसएसटी का पोर्शन देखने वाले हैं, एसएसटी का। और एक ऐसा ट्रिक हम अपनाने वाले हैं दोस्तों अंतिम में कि आप लोगों को हर एक क्वेश्चन एकदम सिंपल वे में याद हो जाएगा, ठीक है। एक बार इसको अंत तक देखिएगा, खुद ब खुद आपको पता चल जाएगा। और एक और बात दोस्तों आपको बता दें कि जो भी क्वेश्चन हम लोग ले, ले रहे हैं, देखिए यहाँ पे ये रिपीटेड क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे 2019 में भी पूछा है, 2023 में भी, ये भी 2023 में पूछा है। तो हम लोग हर एक क्वेश्चन को रिपीटेड क्वेश्चन लिए हुए हैं। देखिए कितना बार रिपीट किया हुआ है, देख रहे हैं ना कितना बार रिपीट किया है। ऐसे ऐसे रिपीटेड क्वेश्चंस लिए हैं कि आप लोगों को बार बार ऐसे ऐसे क्वेश्चंस कभी ना कभी तो पूछा है, तो इस बार भी पूछेगा, एकदम फिक्स है। तो इसलिए 2024 के लिए हम लोग एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए हुए हैं कि आप लोग आसानी से इसको पढ़िएगा तो याद हो जाएगा, समझ में आ रहा है। और लास्ट में एक ऐसा हम समराइज करने वाले हैं कि दोस्तों देखिएगा आप लोग को ऐसे ही बहुत सारा ऐसे ही क्वेश्चन आप लोग को याद हो जाएगा, ठीक है। एक बार अंत तक देखिएगा, सब पता चल जाएगा आप लोगों को कि हाँ सही में इसमें क्या कुछ एक्स्ट्रा पढ़ाया गया है। देखिए यहाँ पे एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। तो अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण जो है हम लोग का किसने करवाया है, तो सूर्यवर्धन द्वितीय ने करवाया था। किसने? सूर्यवर्धन द्वितीय ने। अंकोर वाट का मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो सूर्य सूर्यवर्मा द्वितीय ने, सूर्यवर्मा द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बाओदाई की सरकार कहाँ थी। बाओदाई की सरकार जो है हम लोग का कहाँ थी, बायो बायोदावा की बायोदाई की सरकार, तो ये जो है हनोई में थी। हनोई में कहाँ, हनोई। देखिए यहाँ पे भी ई आ रहा है, यहाँ पे भी ई आ रहा है, यहाँ पे भी ई आ रहा है। तो बाओदाई हनोई एक ही बात है ना। बाओदाई हनोई कहाँ है, तो बाओदाई की सरकार कहाँ थी, तो हनोई में। एकदम सिंपल याद करने का सब तरीका हम लोग अपना रहे हैं, ठीक है, याद हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तरी एवं दक्षिणी वियतनाम का एकीकरण का कब हुआ था। तो उत्तरी एवं दक्षिणी वियतनाम का एकीकरण जो है हम लोग का हुआ है कब, तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। कब हुआ है, तो उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में, सॉरी उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। सॉरी दोस्तों कभी कभी मिस्टेक हो जाता है। उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में जो है उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम का एकीकरण कब हुआ है, तो उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों हम लोग का कि हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे। तो हिंद चीन देखिए कितना बार पूछा है, देख रहे हैं ना, बीस में, इक्कीस में, अट्ठारह में, है ना, बाईस में, है ना, ये सब इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसीलिए आप लोग को ऐसा ऐसा क्वेश्चन हम लोग लेके आ रहे हैं कि आप लोग आसानी से हर एक क्वेश्चन को याद कर सकें। कह रहा है हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे, तो हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी जो है कौन थे, तो पुर्तगाली थे। कौन थे? पुर्तगाली। हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी जो है कौन से थे, पुर्तगाली। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कंबोडिया का राजधानी है, यानी कंबोडिया का राजधानी कहाँ है, तो कंबोडिया का राजधानी जो है नोम पे है। क्या है? नोम पे। कंबोडिया की राजधानी कहाँ है? कंबोडिया की राजधानी तो नोम पे, नोम पे पेन, नोम पेन है, है ना, नोम पेन है। फिर हम लोग का कह रहा है यहाँ पे कि अंकोर वाट मंदिर कहाँ है, तो अंकोर वाट मंदिर कंबोडिया में है और जिसकी राजधानी कहाँ है, तो नोम पेन, है ना।
अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है? तो कंबोडिया में है। और इसके जो है आ, इस कंबोडिया में है। और इसका जो है आ, राजधानी कहाँ है? तो नोम पेन में है। कहाँ है? नोम पेन। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जेनेवा संधि कब हुई थी? तो जेनेवा संधि जो है हम लोग का कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जेनेवा की संधि हुई थी। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जेनेवा की संधि कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जेनेवा की संधि हुई थी। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंद चीन में को अथी कोलोन किसे किन्हें कहा जाता है? तो हिंद चीन में कोलोन जो है हम लोग किसको कहते हैं? तो फ्रांसीसियों को कहते हैं। किसको? तो फ्रांसीसियों को हिंद चीन में कोलोन किन्हें कहा जाता है? तो फ्रांसीसियों को कहा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the history of the history of the loss of Vietnam किसे कहा जाता है? The history of the loss of Vietnam किसने लिखा है? Sorry the history of the Vietnam of the loss किसने लिखा है? तो ये जो है फान बोई चाउ ने लिखा है। किसने? तो फान बोई चाउ ने। The history of the loss of Vietnam किसने लिखा है? तो फान बोई चाउ ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है होहा होहा आंदोलन जो है किस प्रकार का आंदोलन था, यानी उसकी प्रकृति क्या थी? होहा होहा आंदोलन जो है उसकी प्रकृति क्या थी, यानी किस प्रकार का वो आंदोलन था, किस प्रकार का आंदोलन था। तो हुआ हुआ आंदोलन जो है किस प्रकार का आंदोलन था हम लोग का? तो ये जो एक प्रकार का क्रांतिकारी धार्मिक आंदोलन था, हुआ हुआ आंदोलन यह जो है एक प्रकार का क्रांतिकारी आंदोलन था, हुआ हुआ आंदोलन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों हम लोग का कि हिंद चीन हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। तो हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी जो हम लोग का कहे जाते हैं क्या चीज़? कोलोन कहे जाते हैं, कोलोन। ठीक है, यानी कोई भी कॉलोनी में बसता है ना, कॉलोनी में बसता है तो उसी को हम लोग कोलोन बोलते हैं। तो सिंपली हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी को क्या कहा जाता है? तो कोलोन कहा जाता है। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नरोत्तम नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के शासक थे? तो नरोत्तम सिन्हा सिंहानुक जो है कहाँ के शासक थे? तो ये जो है कंबोडिया के शासक थे। कहाँ के? कंबोडिया के। नरोत्तम सिंहानुक कहाँ के शासक थे? तो कंबोडिया के शासक थे। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय में अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? अंतिम युद्ध समाप्ति के समय जो है अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो अमेरिका के राष्ट्रपति उस समय जो है निक्सन थे। कौन से? निक्सन थे। हिंद चीन जब अंतिम युद्ध चल रहा था तो मतलब मान लीजिए हिंद चीन का युद्ध समाप्त हो गया तो अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो निक्सन थे। किसने कौन थे? निक्सन थे। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों हम लोग का कि वियतनाम के जो है वियतनाम प्रसिद्ध व्यापारिक बंदरगाह कौन है? वियतनाम का प्रसिद्ध व्यापारिक बंदरगाह कौन है? तो फाइफो है। क्या है? फाइफो, है ना। वियतनाम का प्रसिद्ध व्यापारिक बंदरगाह कौन है? तो फाइफो है। कौन है? फाइफो। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कंबोडिया को कंबोडिया को स्वतंत्र राज्य की मान्यता कब प्राप्त हुई है? तो कंबोडिया को स्वतंत्र राज्य के रूप में कब प्राप्त हुआ है? तो कंबोडिया जो है स्वतंत्र राज्य के रूप में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को प्राप्त हुआ है। हम लोग का देश कब आज़ाद हुआ है? तो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हम लोग का देश उन्नीस सौ सैंतालीस। लेकिन कंबोडिया जो है कब कब हुआ है? तो उन्नीस सौ चौवन में।
यानी सात साल के बाद, सात साल के बाद जो है कंबोडिया जो है क्या हुआ है, आ, मतलब कंबोडिया जो है वो स्वतंत्र हुआ है, ठीक है, कंबोडिया सात साल के बाद। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंद चीन में जो है हम लोग का, हिंद चीन में जो है कौन कौन से देश आते हैं, तो हिंद चीन में हम लोग को कौन कौन से देश आते हैं, तो देखिए सी नंबर कंबोडिया, वियतनाम और लाओस, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस, है ना, कंबोडिया, वियतनाम और लाओस। इसको याद करने का तरीका हम आपको बता रहे हैं। देखिए सिंपली हिंद चीन में कौन कौन से देश आते हैं, तो कंबोडिया, वियतनाम और लाओस, यानी कबीला, है ना, कबीला, एकदम सिंपली याद रखेंगे कबीला। हिंद चीन में कौन से आते हैं, तो कबीला आते हैं, यानी छबीला आते हैं सिंपली। तो छबीला के जगह पर हम लोग कबीला लिख देंगे, समझ में आ रहा है। तो ये सब याद करने का दोस्तों तरीका है, थोड़ा सा सिंपली याद करिएगा, ठीक है। हिंद चीन, हिंद चीन आ रहा है ना, हिंद चीन में कौन से आते हैं, तो छबीला आते हैं, छबीला यानी कबीला सिंपली। क से कंबोडिया, बी से वियतनाम और ला से लाओस, ठीक है, सिंपली याद है, याद करने, ये सब याद करने का तरीका है कि कैसे कैसे हम लोग हर एक चीज़ को याद करेंगे, ठीक है। हुआ हुआ आंदोलन जो है किस प्रकार का आंदोलन था, तो हुआ हुआ एक धार्मिक आंदोलन था और कितना ईस्वी में हुआ है, ठीक है, इस किस वर्ष में शुरू हुआ है, तो ये शुरू जो हुआ है हम लोग का उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में शुरू हुआ है। कब हुआ है, उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ हुआ आंदोलन शुरू हुआ है। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि ला खमेर सेना किसकी सेना थी, है ना, सेना जो है किसकी थी, ला खमेर सेना किसकी थी, तो सिहानुक की थी। किसकी, सिहानुक की थी, ला खमेर सेना सिहानुक की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हम लोग का दोस्तों यहाँ पे कि न्यू लियो हकसत, है ना, एन एल एच एस किसकी राजधानी पार्टी, किस, किसकी राजनीतिक पार्टी थी, तो किसकी राजनीतिक पार्टी थी, तो ये पा, इस, ये जो है हम लोग का पाथेट लाओ की थी। किसकी, पाथेट लाओ की। न्यू लियो हर हकसत, हकसत जो है किसकी राजनीतिक पार्टी थी, तो किसकी राजनीतिक पार्टी थी, तो ये जो है हम लोग का पा, पाथेट लाओ की थी, पाथेट लाओ। देखो देखिए इसमें लियो आ रहा है ना, इसमें लियो आ रहा है, तो इसमें भी लाओ लगा देंगे, लाओ, है ना, पाठेत लाओ की, किसको, पाठेत लाओ, पाठेत लाओ। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का कह रहा है कि फा फा चू चिन्ह किसमें विश्वास रखते थे, तो फा चुन जो है किसमें विश्वास रखते थे, तो गणतंत्रात्मक व्यवस्था पर, गणतंत्रात्मक व्यवस्था पर जो है फा चू चिन्ह जो है विश्वास रखते थे। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रेवोल रेवोल्यूशनरी सोसाइटी यानी दुई तान होई की स्थापना किसने की थी, है ना, दुई तान होई की स्थापना किसने की थी, तो ये जो है हम लोग का किसने किया था, फान बोई चाऊ ने, फान बोई चाऊ ने किया था, फान बोई चाऊ ने, फान बोई चाऊ ने, फान बोई चाऊ, फान बोई चाऊ, इसमें भी देखिए होई, इसमें भी बोई, है ना, जब धान कटाई तबे न बुआई, सिंपल, है ना। तो इस तरह हम लोग कुछ कुछ तरीका अपने से दिमाग लगा के कुछ कुछ याद कर लेंगे, है ना। तो फान बोई चाऊ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वियतनाम में अनामी दल की स्थापना किसने की थी? तो वियतनाम में अनामी दल की स्थापना जो है किसने की थी? तो वियतनाम में अनामी दल की स्थापना जो है हम लोग का किसने किया है? तो जोंगुएन आई ने किया था, जोंगुएन आई ने, है ना। वियतनाम में अनामी दल की स्थापना किसने की थी? तो जोंगुआन आई ने किया था, आई ने किया था। अब हम लोग कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा उसको हम लोग देखेंगे कि होहा हुआ आंदोलन कब हुआ था। तो होहा हुआ आंदोलन जो है हम लोग का उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था। होहा हुआ आंदोलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था। और होहा हुआ आंदोलन किस प्रकार का आंदोलन था? तो एक धार्मिक आंदोलन था, है ना, एक जो है धार्मिक आंदोलन था, ठीक है, एक धार्मिक आंदोलन था। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि वियतनाम, है ना, अंकोर वाट का मंदिर जो है कहाँ है? तो अंकोर वाट का मंदिर जो है कहाँ है? तो कंबोडिया में है। और कंबोडिया में है, लेकिन इसका स्थापना किसने किया था? तो सूर्यवर्धन ने, सूर्यवर्मा ने किया था, सूर्यवर्मा ने किया था, सूर्यवर्मा ने किया था, सूर्यवर्मा ने कहा किया था, ठीक है, सूर्यवर्मा ने किया था, कंबोडिया में है। फिर कहेगा कि जिनेवा की संधि कब हुई थी? तो जिनेवा की संधि जो है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ था। जिनेवा की संधि कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ था जिनेवा का संधि, जिनेवा का संधि उन्नीस सौ चौवन में। हिंद चीन में बसने वाले देश कौन से थे? तो हिंद चीन में बसने वाले देश छबीला थे, यानी छबीला यानी कबीला, छबीला यानी कबीला। हिंद चीन में बसने वाले देश कौन से थे? तो सिंपली हम लोग याद रखेंगे छबीला यानी कबीला। छबीला यानी कबीला का मतलब क्या हुआ था? क से माने क से कंबोडिया, बी से वियतनाम और ल से लाओस, तीन गो देश हम लोग आसानी से याद कर सकते हैं ना। तो हम लोग कुछ कुछ दिमाग लगाएंगे याद करने का हर एक क्वेश्चन को। फिर हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी क्या कहे जाते थे? तो मान लीजिए कोई कोई बसता है, अगर टाउन में हम लोग जाते हैं तो उसको कॉलोनी में बोलते हैं कि कॉलोनी में बसते हैं लोग, तो उसको कोलोन कहेंगे। क्या कहेंगे? कोलोन कहेंगे। फिर हम लोग कहेगा कंबोडिया को स्वतंत्र राज्य कब घोषित किया गया था? कंबोडिया को स्वतंत्र राज्य कब घोषित किया गया था? तो हम लोग आज़ाद हुए थे उन्नीस सौ सैंतालीस में, और वो लोग कितना हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में वो लोग कंबोडिया वाले मतलब हुए थे। उसके बाद जब जब युद्ध समाप्ति हुआ था, हिंद चीन का जब युद्ध समाप्ति हुआ था, तो वहाँ पे जो है अमेरिका के जो है राष्ट्रपति कौन थे? तो निक्सन थे। अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो निक्सन थे। हर एक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों हम लोग एकदम आसानी से हम लोग याद करेंगे। देखिए ना अभी अब क्यों नहीं याद होगा। फिर हनोई समझौता कब हुआ था? तो हनोई समझौता जो है हम लोग का हुआ था उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में। उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में हनोई समझौता हुआ था। उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में हनोई समझौ समझौता हुआ था छः मार्च उन्नीस सौ छियालीस, यानी सैंतालीस में हम लोग या, या आज़ाद हुए। और यहाँ पे क्या हुआ कि एक साल पहले जो है हम लोग का, एक साल पहले जो है क्या हुआ यहाँ पे कि उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में क्या हुआ कि हनोई समझौता हुआ था। हनोई समझौता उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में हुआ हुआ आंदोलन तो हम लोग याद कर लिए कि उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ हुआ आंदोलन अभी लिखे हैं यहाँ पे हुआ आंदोलन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। The history of the loss of the Vietnam किसने लिखा था? तो the history of the loss of the Vietnam जो है हम लोग का कोई फाई बोई चाउ ने लिखा था, फाई बोई चाउ ने। The history of the Vietnam किसने लिखा था? फाई बोई चाउ ने, फाई बोई चाउ ने the history of the Vietnam लिखा था, ठीक है।
हिस्ट्री ऑफ द वियतनाम लिखा था। फिर जिनेवा संधि कब हुआ था तो हम लोग को पता हो गया था उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। तो ये सब मेन मेन क्वेश्चन जो है हम लोग आसानी से दोस्तों याद कर लिए। आप लोगों को खुद लग रहा होगा कि हाँ कुछ बढ़िया तरीका से हम लोग को याद करा दिया गया, ठीक है। तो दोस्तों चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही वीडियो हर एक दिन आपको प्रोवाइड करने का पूरा पूरा प्रयास किया जा रहा है कि आप लोग आसानी से हर एक क्वेश्चन को एकदम सिंपल वे में याद कर सकें, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।